है। साथियों, Gandhinagar का नया Railway स्टेशन देश में infrastructure को लेकर माइंडसेट में आ रहे बदलाव को भी दर्शाता है। लंबे समय तक भारत में infrastructure को लेकर भी एक वर्गभेद को प्रोत्साहित किया गया। और मैं आपको बताना चाहूंगा, आप सब तो भली भांति Gujarat के लोग जानते हैं, हम लोगों ने एक प्रयोग किया था जब मैं मुझे वहां सेवा करने का मौका मिला था। हमारे जो बस स्टेशन हैं, उन बस स्टेशन को आधुनिक बनाने की दिशा में काम किया, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल पर काम किया। और जो कभी बस स्टेशन कैसी हालत रहती थी, आज हमारे Gujarat में कई बस स्टेशन आधुनिक बन चुके हैं। एयरपोर्ट जैसी सुविधाएं बस स्टेशन पर नजर आ रही हैं। और जब मैं दिल्ली आया तो मैंने हमारे अफसरों को Gujarat के बस स्टेशन देखने के लिए भेजा था, Railway के अधिकारियों को, और मैंने उनको समझाया था कि हमारे Railway स्टेशन ऐसे क्यों नहीं होने चाहिए। लैंड यूज का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो, Railway स्टेशन पर बहुत बड़ी इकोनॉमिक एक्टिविटी हो, और Railway अपने आप में सिर्फ ट्रेन का आवागमन नहीं, एक प्रकार से इकोनॉमी का ऊर्जा सेंटर बन सकता है। जैसे एयरपोर्ट का विकास होता है, जैसे Gujarat में बस स्टेशनों का विकास का प्रयोग हुआ है, वैसे ही Railway के स्टेशनों का भी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल पर विकास करने की दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं। आज Gandhinagar उसकी एक शुरुआत है। जन सुविधाओं में ऐसा वर्गीकरण, ये जो ये इसके लिए और ये के ये अमीरों के ये सब हो रहा है, सब बेकार बातें हैं जी। समाज के हर वर्ग को व्यवस्थाएं मिलनी चाहिए। साथियों, Gandhinagar का आधुनिक Railway स्टेशन इस बात का भी बहुत बड़ा प्रमाण है कि Railway के संसाधनों का सदुपयोग करते हुए इसको आर्थिक गतिविधियों का सेंटर भी बनाया जा सकता है। आधुनिक टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हुए ट्रैक के ऊपर ऐसा होटल बना दिया गया है जहां से रेल चलती हुई तो दिख सकती है, लेकिन महसूस नहीं होती। जमीन उतनी ही है, लेकिन उसका उपयोग दोगुना हो गया है। सुविधा भी बेहतरीन, पर्यटन, व्यापार और कारोबार भी उत्तम। जहां से रेल गुजरती है उससे प्राइम लोकेशन भला क्या हो सकता है। इस Railway स्टेशन से महात्मा मंदिर का जो भव्य दृश्य दिखता है, दांडी कुटीर दिखती है, वो भी अद्भुत है।
दांडी कुटीर म्यूजियम आने वाले लोगों या वाइब्रेंट Gujarat समिट में आने वाले लोगों, जब देश इसे देखेंगे तो उनके लिए भी एक टूरिस्ट स्पॉट बन जाएगा। और आज Railway का ये जो कायाकल्प हुआ है, महात्मा मंदिर से सट करके हुआ है, इसके कारण महात्मा मंदिर का महात्मा भी अनेक गुना बढ़ गया है। अब लोग छोटी मोटी कॉन्फ्रेंस करने के लिए इस होटल का भी उपयोग करेंगे, महात्मा मंदिर के उपयोग करेंगे। यानी एक प्रकार से साल भर अनेक इवेंट्स के लिए यहां एक सामूहिक रूप से व्यवस्था मिल गई है। और एयरपोर्ट से सिर्फ 20 मिनट के रास्ते पर आप कल्पना कर सकते हैं कि देश विदेश के लोग इसका कितना उपयोग कर सकते हैं। भाइयों और बहनों, कल्पना कीजिए, पूरे देश में Railway का इतना बड़ा नेटवर्क है, इतने अधिक संसाधन है, इस तरह की कितनी संभावनाएं उसमें छिपी हुई है।